हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों आज जो हम Notification लेके आए हैं इसमें जो है AssistantEngineer की वैकेंसी है और इसमें सभी डिपार्टमेंट जितने भी स्ट्रीम हैं इंजीनियरिंग के, चाहे वो आपका एग्रीकल्चर इंजीनियर हो या फिर आपका इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, व्हाटएवर, इसमें सारे इंजीनियर्स के लिए वैकेंसी निकली हुई है। ये वैकेंसी उत्तर प्रदेश में निकली हुई है। अच्छा ग्रेड पे है दोस्तों, इसमें 5400 का ग्रेड पे है। इसमें रेलवे से अच्छा ग्रेड पे इसमें दे रहा है। जो ऐसे जो सेक्शन इंजीनियर का ग्रेड पे होता है वो अराउंड आपका 4800 या 5200 का ग्रेड पे होता है, बट यहाँ पे जो है 5400 का ग्रेड पे दे रहा है यूपी गवर्नमेंट। तो आपको जहाँ पे अच्छा अपॉर्चुनिटी है जो इंजीनियर्स हैं, राइट। तो हम डिस्कस करेंगे इसमें examination pattern, syllabus, fee and salary structure आप देख सकते हैं। इनिशियल सैलरी जो है बेसिक आपका अराउंड, अराउंड 50 के आसपास आपकी जो है स्टार्टिंग जो है सैलरी आएगी, राइट। ये बेसिक सैलरी है आपकी। तो यहाँ पे देखते हैं इसमें क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सारा कुछ कवर करेंगे। और उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ये education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड Notification आपको मिलते रहे। और वीडियो के लास्ट में तीन और Notification होगा जहां की एनी ग्रेजुएट होल्डर अप्लाई कर सकते हैं, even BCom holder, BTech holder और आर्ट होल्डर। वीडियो के लास्ट में तीन Notification डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के होंगे, तो एट ए टाइम आप चार Notification में चार ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई कर सकते हो। उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन में ये वैकेंसी निकली हुई है। 13 अगस्त से फॉर्म फिलिंग होना स्टार्ट हो चुका है और 13 सितंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है वो हम डिस्कस करेंगे दोस्तों विथ syllabus. यहाँ पे देखिए जनरल और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 225 rupees application fee, for the S C S T candidate के लिए 105 rupees application fee and handicapped के, के लिए 25 रुपया है और जो एक्स सर्विस मैन है उनके लिए 105 रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी है। This is the application fee for all candidate, like all stream candidate. यहाँ पे देखिए आप, uh, आपका जो है रेस्ट ऑफ थिंग्स यहाँ हम डिस्कस करेंगे। वैकेंसी, राइट, यहाँ पे देखिए सिविल के लिए जो है पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट में 36 वैकेंसी है और इलेक्ट्रिकल के लिए एंड मैकेनिकल के लिए 28 vacancy for PWD and different different department में सिविल एंड इलेक्ट्रिकल के लिए अच्छी खासी वैकेंसी है। जैसे ये पीडब्ल्यूडी के लिए इतनी वैकेंसी, उसके बाद हाउसिंग एंड अर्बन प्लानिंग में सिविल के लिए 21 वैकेंसी है। नगर विकास निगम के लिए जो है वाटर एंड जो है जलकल जो इंजीनियर है उनके लिए इसमें सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल तीनों अप्लाई कर सकते हैं, 14 वैकेंसी है। AssistantEngineer ट्रैफिक, इसमें सिविल वाले अप्लाई करेंगे, 4 वैकेंसी है। एग्रीकल्चर सर्विस ग्रुप बी का ये जॉब है, एग्रीकल्चर इंजीनियर 4 वैकेंसी है, seventy six vacancy for the civil candidate. और ये है अवध आवास इवाम विकास परिषद, इस डिपार्टमेंट में छिहत्तर वैकेंसी है। इलेक्ट्रिकल के लिए सेम डिपार्टमेंट में फोर वैकेंसी है और ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट, बट आप एक ही डिपार्टमेंट, एक ही जो है डिपार्टमेंट में अप्लाई कर पाओगे बिकॉज सबका पेपर एक ही साथ होगा, तो it's very tough to attend like, इसलिए आप एक ही में फॉर्म फिल कर सकते हो। तो जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है उसमें तो डेफिनेटली सब भरेंगे, तो ऐसा नहीं कि जिसमें कम है उसमें आप मत भरिएगा, उसमें क्या पता कि आपको चांस मिल जाए, आपका उसमें मेरिट लिस्ट बन जाए। ये देखिए ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट मैकेनिकल के लिए थ्री वैकेंसी है, माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट में इलेक्ट्रिकल के लिए सात वैकेंसी है, एग्रीकल्चर के लिए सात वैकेंसी है, सिविल के लिए इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में उनचास वैकेंसी है और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में फाइव वैकेंसी है फॉर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल। जो पुलिस डिपार्टमेंट है, home police department, chief fire officer तेरह वैकेंसी है, इसमें civil, electrical, mechanical, industrial, fire and hydraulic engineer इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक जो है आपका department, relationship department, assistant television engineer एक वैकेंसी है। Electronics candidate can apply for this profile. अब देखिए नेक्स्ट जो है रूरल इंजीनियर डिपार्टमेंट सिविल के लिए दस वैकेंसी है, राइट। इसमें जो है आपका ग्रेड पे देखिए चौवन सौ का ग्रेड पे है, काफ़ी अच्छा जो है इसमें सैलरी पैकेज आपको मिलने वाला है, राइट। तो अदर अलाउंसेस भी अच्छे खासे आपको मिलेंगे, आपको हाउस भी मिलेगा, सारा कुछ इसमें मिलने वाला है। अब देखते हैं दोस्तों इसमें next eligibility criteria, BTech holder जितने कैंडिडेट हैं अप्लाई कर सकते हैं विद फ्रेशर, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, राइट। सारे with sixty percent marks for the civil engineer, right. इसमें जो है आपका भूगर्भ जल अन्वेषण एंड समावेश में टू वर्ष का अनुभव मांगा है इसमें आपका, ये देख सकते हैं assistant engineer ground water department के लिए टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है। बाकी में देख लेते हैं यहाँ पे फर्स्ट जो है सिविल इंजीनियर पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट में, इसमें कोई भी आपका एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, सिर्फ जो है बैचलर डिग्री जो बीटेक होल्डर हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, इसमें दिया है। आर्मी में इसमें टू ईयर का जो है दिया गया है आपका टू ईयर का अगर है, बट इसमें प्रीफरेंस दिया गया है, ऐसा नहीं है कि आपका कंपलसरी किया गया है, जो फर्स्ट प्रेफरेंस उनको दिया जाएगा जिन्होंने कि आ, ये इसमें किया है, आपका टू ईयर का ट्रेनिंग लिया या वन ईयर का ट्रेनिंग लिया तो उनको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा। AssistantEngineer जो है आपका इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रीफेयर्ड दिया है, प्रीफेयर मतलब फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा ऐसे कैंडिडेट को जिन्होंने आर्मी ऑफ द मिनिमम जो है आपका पीरियड ऑफ टू ईयर यूनियन जो टेरिटरी ऑफ आर्मी, कोई किसी भी जो है टेरिटरी में टू ईयर का काम किया हो या फिर आपका एनसीसी का सर्टिफिकेट हो, तो आप उनको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा, राइट। इसमें मतलब एक्सपीरियंस और फ्रेशर दोनों कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिनके पास एनसीसी का जो है आपका सर्टिफिकेट है सी ग्रेड का, तो उनको जो है ज़्यादा प्रीफरेंस दिया जाएगा, राइट। प्रीफरेंस क्या है, इसमें जो हम एग्जामिनेशन पैटर्न देखेंगे उसमें आपको पता चल जाएगा। 21 से 40 एज रखा गया है, एस सी एस टी को फाइव ईयर एक्स्ट्रा मिलेगा, Age relaxation and three year for the OBC candidate. अब यहाँ पे देखेंगे हम एग्जामिनेशन पैटर्न देख लेते हैं फटाफट। ये देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न है जिसमें कि दो पेपर आपका होने वाला है एंड then फिर जाके आपका इंटरव्यू होगा हंड्रेड नंबर का। फर्स्ट पेपर जो है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का जो होगा आपका यहाँ पे, वैसे दोनों ही ऑब्जेक्टिव होंगे, राइट, जिसमें सामान्य हिंदी 25 मार्क्स, 25 क्वेश्चन रहेगा एंड थ्री मार्क्स के एवरी क्वेश्चन रहेंगे, 75 मार्क्स का हो गया ये। और उसके बाद जो है टेक्निकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, जो टेक्निकल क्वेश्चन रहेगा वो 100 क्वेश्चन रहेंगे और एवरी क्वेश्चन थ्री मार्क्स का रहेगा, 375 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, ढाई घंटे में आपको सॉल्व करना पड़ेगा, एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन रहेंगे। सेम सेकंड में जो है आपका सामान्य अध्ययन जो है पचहत्तर नंबर का रहेगा एंड टेक्निकल 300 नंबर का रहेगा। 375 नंबर का आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है साढ़े मतलब ढाई घंटे में और 100 नंबर का इंटरव्यू होगा, तो टोटल 850 नंबर में आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों syllabus, राइट, सबका syllabus दिया गया है, मैं आपका टाइम कंज्यूम बिल्कुल नहीं करने वाला हूँ, राइट। ये syllabus है, जब आप वेबसाइट पे जाओगे तो आप जो है, ये देखिए मैंने वेबसाइट इसका खोल के रखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने वेबसाइट पे गया हूँ। तो यहाँ पे जाके आप जब अप्लाई करोगे, राइट, तो अप्लाई जैसे आप अप्लाई करोगे तो ये Notification आप डाउनलोड कीजिएगा तो आपको सारा का सारा syllabus and all this thing आपको मिल जाएगा, राइट। ये देखिए एडवर्टाइजमेंट नंबर है A dash five slash E dash one slash twenty twenty one, right. तो यहाँ पे जाके जो है आप अप्लाई डाउन ये Notification आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अप्लाई करने के लिए यूपी, यहाँ देखिए U P P S C dot U P dot N I C dot in पे जाके आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, राइट। सो दोस्तों all the best for your selection process. कोई डाउट होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा। और अभी जो स्क्रीन पे तीन Notification दिख रहा है इसको ज़रूर देखें और इसमें भी अप्लाई करें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो है आपको चांस मिले कि एक से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में, ताकि आपको जो है ईजी हो, अगर एक नहीं होता है दूसरे में डेफिनेटली हो जाएगा, right. Thank you for watching this video, please share and subscribe E education channel. Thank you.